Okay, so hey everyone, welcome to IFAS. So आज हमारा जो टॉपिक है potential formulation से रिलेटेड है। ओके, तो अब potential formulation की ज़रूरत क्यों है हमको, आ, क्यों अपन लाइक पोटेंशियल के फॉर्म में चीज़ें बात करना चाहते हैं? मेन बेसिक रीज़न है, अगर मैं बोलूँ आपको कि छः डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करनी है आपको, वो आपको ज़्यादा इजी पड़ेगा कि अगर मैं बोलूँ कि सिर्फ चार आपको डिफरेंशियल इक्वेशन आपको सॉल्व करनी है, तो जाहिर सी बात आप बोलोगे कि नहीं नहीं मेरे को तो यही चार वाला चाहिए, उसको मैं सॉल्व कर लूँगा। और जो आपको छः इक्वेशंस बता रही हैं, जो प्रॉपर्टीज़ बता रही हैं, सेम आपको ये चार भी आपकी सारी प्रॉपर्टीज़ आपको एक्सप्लेन कर रही हैं। तो मैथमेटिक्स बेसिकली क्या करता है कि हम लोग क्या करते हैं कि ऐसे मैथमेटिक्स को करते हैं बेसिकली कि सारी चीज़ें हमें जितने इजी फॉर्म में आपको मिल सकता है मैथमेटिकली अपन उसमें रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं। तो वहाँ से हमारा आता है potential formulation, कि मतलब हम लोग सारी चीज़ें पोटेंशियल के फॉर्म में बात करना चाहते हैं, तो that is potential formulation. Okay, तो लेट्स से कि अगर मैं बोलूँ कि आपका जो इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स है, जो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड्स है, मैं येलो कलर ले लेता हूँ। लेट्स से कि आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसके तीन कंपोनेंट्स होंगे, okay, E X, E Y and E Z, okay. और आपके जो मैग्नेटिक फील्ड होगा उसके जो तीन कंपोनेंट्स होंगे, B X, B Y, B Z, okay. अब क्या होगा, आप यहाँ पे कोई भी इक्वेशन, मैक्सवेल इक्वेशन कुछ भी अप्लाई करते हो, लगाते हो, ठीक है, तो आपको तीनों कंपोनेंट के डायरेक्शन में आपको उसकी स्टडी करनी पड़ेगी। तो आपको जो डायरेक्शन, जो डिफरेंशियल इक्वेशन मिलेंगी आपको तीनों डायमेंशन में डायरेक्शन में मिलेंगी, ओके। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ कि magnetic sorry electric scalar potential आपका जो वेक्टर है ही नहीं, और आपका magnetic vector potential, okay, magnetic vector potential, आपका जो मैग्नेटिक वेक्टर पोटेंशियल होगा इसके तीन कंपोनेंट्स है, A X, A Y and A Z, okay. तो potential formulation करता क्या है, तो आप इन दोनों की बात कर लेते हो, तो इन दोनों की बात कर लेते हो, प्रॉपर्टीज आपकी सेम ही रहेंगी, सेम प्रॉपर्टीज आप यहाँ पे बात कर सकते हो। बट आपने क्या किया है, potential formulation क्या करता है, it reduces it reduces six six field equations field equations into into four potential equations, okay, so that our calculation become easy to calculate four uh, differential equation. इसमें आपका एक तो आपका वेक्टर है भी नहीं, सिंपल आपका स्केलर है, ओके। सो अभी अपन क्या करते हैं कि उस पोटेंशियल फॉर्म की बात करते हैं जिसमें आपको एक ही इक्वेशन में आपको इलेक्ट्रिक स्केलर पोटेंशियल भी है, आपका मैग्नेटिक वेक्टर पोटेंशियल भी है, उसमें आप डिफरेंट कंडीशन अप्लाई करके सारी चीज़ें आप निकाल सकते हो, ओके। सो क्या है वो कहानी, तो यहाँ पे हमारे पास एक इक्वेशन है दैट इज आपका, अगर मैं बोल दूं कि इलेक्ट्रोडायनेमिक्स में आपका इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों वेरी कर रहे हैं जहाँ पे टाइम के अकॉर्डिंग, तो आप इलेक्ट्रिक फील्ड को क्या लिखते हैं, that is negative gradient of potential लिखोगे आप, ओके। फाइनल लिख के मैं वी लिख देता हूँ, okay okay, and negative del A upon del T लिखता हूँ, ये आपका वेक्टर पोटेंशियल है, ओके। और मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है आपका इलेक्ट्रोडायनेमिक्स में, आपका कर्ल ऑफ आपका ए वेक्टर होता है, ओके। तो uh, इसको अपन यूज करने वाले हैं। हमें क्या पता है दैट इज, अगर मैं बात करता हूँ मैक्सवेल फोर्थ इक्वेशन की, that is curl of magnetic field is equals to mu naught times आपका जे वेक्टर होगा प्लस का म्यू नॉट टाइम्स आपका एप्सिलॉन नॉट टाइम्स आपका del E upon del T होता है, ओके। अब ये जो आपके इलेक्ट्रिक फील्ड है, आपके इलेक्ट्रोडायनेमिक्स वाले इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो अपन ये इलेक्ट्रिक फील्ड को वहां पे पुट करते हैं, ठीक है। और इसको मैं क्या करता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ that is curl of curl of A vector मैं लिख सकता हूँ, okay, and this is equals to mu naught times J vector लिख सकते हैं, प्लस यहाँ पे म्यू नॉट हो जाएगा, एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा, यहाँ पे ई पुट करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, मैं यहाँ पे निगेटिव बाहर ही ले लेता हूँ बिकॉज दोनों ही निगेटिव है, तो यहाँ पे निगेटिव आ जाएगा, mu naught epsilon naught times आ जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा del upon del, okay so gradient लिख लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे ग्रेडियंट लिख लेते हैं, यहाँ पे ग्रेडियंट आ जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा del V upon del T आ जाएगा, ओके। और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका प्लस का del two A upon del T two आ जाएगा, ठीक है भाई। हमारे पास ये सारी चीज़ें आ गई, ओके। अब क्या करेंगे अपन, इसको थोड़ा सा ओपन कर लेते हैं, कर्ल ऑफ दिस थिंग क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा divergence of A, so okay so इसको अपन लिखेंगे that is del of divergence of A, okay, minus का डेल टू हो जाएगा, ए वेक्टर हो जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या है आपका, कुछ है क्या, इसको इधर लेके आ जाते हैं, ठीक है। तो मेरे को क्या मिलेगा यहाँ पे, प्लस का म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट मिलेगा, ग्रेडियंट मिलेगा, del V upon del T मिलेगा, ओके, प्लस का क्या मिलेगा, म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट मिलेगा, okay, and del two A upon A vector upon del T two मिलेगा, and this whole is equals to mu naught times आपका जे वेक्टर मिलेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि सारी चीजें आपके मैग्नेटिक वेक्टर पोटेंशियल या इलेक्ट्रिक स्केलर पोटेंशियल है, ठीक है। आपने क्या किया है, दोनों इक्वेशन से एक इक्वेशन निकाल लिया, ओके। अब मैं क्या कर सकता हूँ, आपका ग्रेडियंट यहाँ पे लगा हुआ है, ग्रेडियंट यहाँ पे लगा हुआ है, आपका क्या है डेल टू है, तो मैं इसको लिखता हूँ del two of A vector, okay, वो आपका जो mu naught epsilon naught times है इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ओके, और del two times of A vector लिखता हूँ, यहाँ पे क्या लिखता हूँ डेल टी टू लिखता हूँ, प्लस यहाँ पे क्या लिखता हूँ, यहाँ पे ग्रेडियंट लिखता हूँ, और यहाँ पे क्या मिलेगा, थोड़ा सा मैं नीचे लिख देता हूँ बिकॉज आगे वो दिक्कत कर देगा भाई साहब। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, इसको भी थोड़ा नीचे करते हैं।
ओके, सो यहाँ पे मैं क्या लिखता हूँ, यहाँ पे negative times of del two times of A vector लिखेंगे और यहाँ पे लिखेंगे प्लस का म्यू नॉट लिखेंगे, एप्सिलॉन नॉट लिखेंगे, del two A upon del T two लिखते हैं। ओके, और यहाँ पे क्या लिखेंगे, प्लस का ग्रेडियंट लिखेंगे, यहाँ पे डाइवर्जेंस ऑफ ए वेक्टर आएगा। ओके, और यहाँ पे क्या आएगा, प्लस का यहाँ पे आएगा mu naught times epsilon naught times आएगा, आ, del V upon del T बचेगा, ग्रेडियंट बाहर ही हो गया। और यहाँ पे क्या है आपका म्यू नॉट टाइम्स आपका जे वेक्टर है। ओके, अब ये आप देख रहे होगा कि सारी चीज़ें आपका, आ, दो पोटेंशियल के फॉर्म में ही है। इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ del two A vector, okay, minus का mu naught times epsilon naught times del two A upon del T two होता है, ठीक है, माइनस का आपका क्या हो गया, gradient of this divergence of A vector, okay, plus का mu naught times epsilon naught times del V upon del T, this is equals to negative times of mu naught times A. तो this is the final equation आपको जो सारी चीजें आपको बताएगी। Okay, this is the final formulation which is in the form of आपका, मैग्नेटिक वेक्टर पोटेंशियल के फॉर्म में भी है और आपका इलेक्ट्रिक स्केलर के फॉर्म में भी है। तो आपका Coulomb Gauss condition and Lorentz Gauss condition, यहाँ पे दो कंडीशन की बात करते हैं। कूलम गॉस की बात करते हैं। Okay, I think, uh, uh, just a second. Okay, so यहाँ पे एक्चुअली गॉस नहीं है, गॉज है। ओके, कूलम गॉस कंडीशन में क्या होता है, आपका जो कंडीशन लगता है that is divergence of A vector अगर आप जीरो कर लेते हो, डाइवर्जेंस ऑफ ए वेक्टर अगर आप जीरो कर लेते हो तो यहाँ से आपको क्या मिलता है, देखो इस इक्वेशन से आपको क्या मिलेगा, सिर्फ ये टर्म आपका जीरो हो जाएगी, सारी इक्वेशन मिल जाएगी, ठीक है। बट यहाँ से जो इन्फॉर्मेशन हमको चाहिए, ओके, हमको सिंस क्या पता है that is electric field is equals to negative gradient of potential होता है, negative del A upon del T होता है। ओके, अब यहाँ से क्या है, देखो यहाँ से आपने डाइवर्जेंस ऑफ ई वेक्टर ले लो एंड ये क्या होता है आपका, रो अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता है, दिस इज इक्वल्स टू, ये आपका डाइवर्जेंस यहाँ से लेंगे तो del two times of V हो जाएगा, यहाँ पे डाइवर्जेंस लेंगे तो negative del upon del T बाहर कर लेते हैं, डाइवर्जेंस ऑफ ए आ जाएगा। अपने को क्या पता है डाइवर्जेंस ऑफ ए आपका जीरो है, हमने कंडीशन लिया हुआ है। Okay, so this, this will be is equals to this thing, आपका वो टर्म आपका जीरो हो गया है। Okay, this thing is equals to zero, तो आपका ये, आपका ये प्रॉपर्टी जो हमें पता है del two V is equals to आपका negative times of rho epsilon naught, यहाँ पे क्या हो जाएगा del two V is equals to negative rho upon epsilon naught times आपका ये फॉर्मूला आ जाता है यहाँ से। ओके, सो, uh, सेकेंड की मैं बात करता हूँ, ओके, सो यहाँ पे क्या है आपका जो सेकंड कंडीशन है, सेकंड आपका जो कंडीशन है that is Lorentz Gauss, Lorentz Gauss condition है। ओके, अब लॉरेंज गॉस कंडीशन में क्या है, बेसिकली आप क्या कर रहे हो यहाँ पे लॉरेंज गॉस कंडीशन में आपका ये पूरा होल टर्म आप क्या करोगे, जीरो कर दोगे। अब यहाँ से क्या मिलेगा आपको, ये टर्म आप जब जीरो करोगे तो आपको del two A is equals to this thing मिलेगा। Okay, del two this thing is equals to आपको बेसिकली क्या मिल रहा है यहाँ पे, uh, ये मिल रहा है del two A, okay, minus का mu naught times epsilon naught times del two A vector upon del T two मिल रहा है, which is equals to minus का mu naught times J vector मिल रहा है। ये आपका क्या है, inhomogeneous, inhomogeneous, inhomogeneous wave equation है। Okay, this is my inhomogeneous wave equation. Okay, so यहां से आपको क्या किया आपने, इसको जीरो किया, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो जस्ट अ सेकेंड, और यहाँ पे अपने को एक चीज़ और मिलनी चाहिए। अगर मैं पोटेंशियल की मैं बात करूं तो कहाँ गया भाई, ओके, सो बेसिकली आपको यहाँ पे दो इक्वेशंस मिलेंगे, आपको यहाँ पे एक तो ये इक्वेशन मिलेगी, आपको यहाँ पे ये भी मिलेगा that is del two V minus का mu naught times epsilon naught times यहाँ पे del two V upon del T two मिलेगा। Okay, and this is equals to negative rho upon epsilon naught times मिलेगा। ओके ओके, तो बे हाँ सिंपली बेसिकली क्या है आपका, आ, आपने क्या किया है यहाँ पे लॉरेंस गॉस में ये टर्म जीरो किया है ना, सॉरी ये टर्म जीरो किया है ना, ये टर्म जीरो किया है तो आपका डाइवर्जेंस ऑफ ए क्या हो गया, mu naught type epsilon naught times del two del V upon del T. अब इसको कहाँ पुट करना है, डाइवर्जेंस ऑफ ए को, डाइवर्जेंस ऑफ ए को आपको कहाँ पुट करना है, कहाँ गया भाई, डाइवर्जेंस ऑफ ए को आपको कहाँ पुट करना है, ये डाइवर्जेंस ऑफ ए आपका यहाँ पे ये था ना, हमने इलेक्ट्रिक फील्ड ये लिखी थी डाइवर्जेंस ऑफ ए, तो डाइवर्जेंस ऑफ ए की जगह आप जब वो पुट करोगे तो आपको यहाँ पे पोटेंशियल में आ जाएगा, डाइवर्जेंस लोगे तो आपको डेल टू के टर्म में आ जाएगा। तो बेसिकली आपको क्या मिलेगा यहाँ पे, एक वेव इक्वेशन मिलेगी। This is also a inhomogeneous wave equation, so both of them are inhomogeneous wave equations. Okay, so अगर मैं देखूं तो यहाँ पे आपका जो डेल है ये आपका del x del y del z है, आपका डेल टी है। तो यहाँ पे बेसिकली अपन क्या देख रहे हैं, यहाँ पे फोर डायमेंशन की बात की जा रही है। तो that's why this is the important कि आपका फोर डायमेंशन में आप बात करो तो ये आपका एक्स वाई जेड में है, आपका टाइम में है, तो आपका फोर डायमेंशन। जब आप डायरेक्ट इक्वेशन की बात करने लगते हो, जब रिलेटिविस्टिक की बात करने लगते हो, तो अपन ऐसे यहाँ पे uh, जो आपका डेल हो जाता है, this is okay, this is what del two and negative of del two upon del T two. तो आपका क्या होता है कि direct I think direct delta potential ऐसा कुछ होता है या जो भी होता है, तो ध्यान नहीं है अभी एग्जैक्टली, बट आपका ये क्या होता है इनहोमोजेनियस वेव इक्वेशन के बारे में बताता है। ये आपका इंटरव्यू क्वेश्चन है, यहाँ पे आपका पूछा जा सकता है। सो आई होप ये चीज़ आपको क्लियर होगी। सो एंड करते हैं यहाँ पे। Thank you.